हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों कैसे हैं आप सब? आई होप आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी और अभी का जो माहौल चल रहा है पूरे देश में या पूरे दुनिया में, उससे बहुत ज़्यादा अफेक्टेड नहीं होइए, प्रिवेंशन अपना रखिए और बचाव किए रहिए, बहुत सावधानी होगी, ठीक है। तो चलिए, ये ज्योग्राफी का प्रैक्टिस सेट फर्स्ट है और ये जो भी चैप्टर है वो बहुत ही ज़्यादा यूनिवर्स और स्टार और प्लैनेट, इन सब से रिलेटेड, सैटेलाइट, ये सारे चैप्टर्स के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं प्रीवियसली, वो सारे मैंने यहाँ इंक्लूड किए हैं। तो इसे आपको लास्ट तक बनाने से फ़ायदा ये होगा कि आपकी तैयारी किस हद तक चली है, कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में, सबको मैंने इसमें इंक्लूड किया है। तो इसको लास्ट तक जरूर लगाइए और अपने स्कोर आप लाइव कमेंट करते रह सकते हैं, साथ ही साथ फाइनल स्कोर भी लास्ट में कमेंट कर सकते हैं। इससे बहुत अच्छा लगता है और आपको भी पता चलेगा आपने क्या सही बनाया है। पहला क्वेश्चन है, the black hole was first made known by. तो ब्लैक होल का कॉन्सेप्ट दिया गया था किसके द्वारा? तो बताइए। Option A George Lemaitre, Robert Mehnat, S Chandrasekhar, Rutherford. Black hole का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? तो ये बहुत लोग इसमें गलती करेंगे, मुझे पता है, क्योंकि ये चैप्टर जो है बहुत इजी नहीं होता है। तो बताइए, ब्लैक होल का कॉन्सेप्ट जो है वो एस चंद्रशेखर ने दिया था और इस ब्लैक होल का कॉन्सेप्ट तो एस चंद्रशेखर ने दिया था, लेकिन बिग बैंग का कॉन्सेप्ट दिया था किसने? जॉर्ज लेमेंतेयर ने। और रदरफोर्ड ने परमाणु मतलब एटम का थ्योरी दिया था। तो ये सब आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। ब्लैक होल चूंकि एस चंद्रशेखर जो है इंडियन थे, इसलिए चंद्रशेखर लिमिट भी एक आप लोग नाम सुनते होंगे, तो ये इन्हीं के नाम पे रखा गया है। ये साइंटिस्ट थे, इंडिया के रिप्रेजेंट करते थे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Big bang theory was developed by, big bang theory विकसित किया गया, तो इसका मैंने आंसर तो बता ही दिया है, फिर भी आप लोग बताइए। इसमें एक और साइंटिस्ट का नाम है जो कि आप लोगों को जरूरी है, तो जॉर्ज लेमेंतेयर के द्वारा ये डेवलप किया गया था, लेकिन इसे फिर से और रिसर्च और अप्रूव किया था किन्होंने, तो इन्हों इनका नाम है रॉबर्ट वेजनर, ठीक है। रॉबर्ट वेजनर ने ये अप्रूव करके इसे और बढ़िया से इसको प्रूव्ड किया, तो उनका नाम है, लिख लीजिए प्लीज़ अलग से, आप नोट करना चाहें इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स तो पेन और पेपी लेके बैठें, रॉबर्ट वैगनर, ठीक है। ये दोनों नाम आप लोग याद रखेंगे, बिग बैंग थ्योरी से रिलेटेड है और एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, time taken by the sun to revolve around the centre of our galaxy. तो सूरज को गैलेक्सी को घूमने में कितना समय लगता है, अगर इसको डिटेल में मैं बताऊं तो बताइए इसका राइट आंसर।
ये बहुत अच्छा सवाल है और आपके एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा 25 करोड़ ईयर्स। सूरज आपको पता ही है, सन जो है सेंटर ऑफ our galaxy, और गैलेक्सी का नाम क्या है? मिल्की वे। और मिल्की वे गैलेक्सी जो है किस शेप की है? तो ये जो है स्पाइरल शेप की है, मतलब सर्पिलाकार, सांप के आकार के स्पाइरल शेप की ये मिल्की वे गैलेक्सी है, ठीक है। और इस गैलेक्सी की क्या, इसे हिंदी में अगर बात करें तो क्या कहा जाता है? दुग्ध मेखला, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको याद होनी चाहिए। और चलिए आप जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक करो, लाइक करने पे अच्छा लगता है दोस्तों, और दोस्तों से भी शेयर करना चाहिए आपको। The colour of the star indicates its, तारे का रंग क्या दर्शाता है या क्या दिखाता है? तो ध्यान दीजिए, तारे का रंग दिखाता है क्या? टेम्परेचर दिखाता है या फिर कलर दिखाता है, फ्रेगरेंस दिखाता है, नन ऑफ द अबव क्या दिखाता है बताइए। तो ये टेम्परेचर दिखाता है। जिस तारे का जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ही ज़्यादा लाल चमकेगा और उतना ही दूर से वो दिखाई दे देगा। तो ये तारे के रंग को दिखाता है। नेक्स्ट जो है वो देखते हैं, द कलर ऑफ स्टार हो गया। How many constellations are in our space, हमारे जो हमारा स्पेस जो है, स्पेस आप समझ रहे हो किसे कहते हैं, स्पेस में कितने कॉन्स्टिलेशन, कॉन्स्टिलेशन मतलब तारामंडल, ठीक है, कितने हैं तो बताइए कितने हैं। ऑप्शन एक, सत्तासी, अट्ठासी, नवासी और नब्बे। तो ये जो है आपका नाइन्टी है या फिर एटी एट है, बताइए राइट आंसर मैं ये आपसे सुनना चाहता हूँ। तो हमारे सौरमंडल तारामंडल कितने हैं सौरमंडल में, तो ये हैं एट्टी एट, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और ये जरूरी इन्फॉर्मेशन था, ये भी आपके एग्जाम में आ चुका हो दोस्तों। ये अगर प्रैक्टिस सेट बहुत सफल रहा और बहुत लोगों ने इसे पसंद किया, अच्छे से इसके रिव्यू मिले और सब लोगों ने इसे देखा, पसंद किया, तो मैं ऐसे और भी चैप्टर लेके आऊँगा जो कि आपके एग्जाम में जरूरी है। आपको पता होना चाहिए तीन से चार क्वेश्चन इससे निकल के आए हुए हैं, कम से कम दो से तीन सवाल तो हर साल आए हुए हैं, तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। Eighty eight is the right answer. Next जो है, light year is the unit of, प्रकाश वर्ष किसका मापक है? तो लाइट ईयर, लाइट जो है और ईयर, तो बताइए ये डिस्टेंस का मापक है या फिर समय का या फिर नन ऑफ द अबव। तो ये जो है मापक किसका है, ये है लाइट ईयर किसका मापक है, समय का या फिर डिस्टेंस का, बताइए ये है डिस्टेंस का। मैं राइट आंसर आप लोगों को देखने के लिए वेट कर रहा हूँ, मैंने पहले ही कहा था दो से तीन सेकंड आपको अलग से दूंगा मैं सोचने के लिए और इसका राइट आंसर करने के लिए। तो लाइट ईयर जो प्रकाश वर्ष होता है एक डिस्टेंस का मापक होता है, और सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश को पहुंचने में एक साल में जितनी दूरी तय करेगा, मतलब प्रकाश जो है एक साल में जितनी दूरी तय करेगा उस यूनिट को कहते हैं लाइट ईयर, ठीक है। अगर आप इसको याद करें तो इसका मेजरमेंट भी आप देख सकते हैं और उसे रट सकते हैं, बट वो जरूरी नहीं है, सवाल सीधे आता है, प्रकाश वर्ष मापक है दूरी का। Who first propounded that the sun is the centre of our solar system and the earth revolves around it, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बताइए।
किसने सबसे पहले कहा था कि सूरज केंद्र में है और पृथ्वी चक्कर लगाती है? दो तरह के थ्योरी इसमें डेवलप किए गए हैं। पहला थ्योरी जो था कि पृथ्वी केंद्र में है और सूरज चक्कर लगाती है, क्योंकि लोगों को लगता था कि सूरज घूमती है, ठीक है। बट पहले ऐसे साइंटिस्ट जो एक इंडिया के भी हुए हैं, भास्कराचार्य का नाम आप लोग जानते होंगे, उन्होंने ऐसा कहा था कि सूरज केंद्र में है और पृथ्वी चक्कर लगाती है। और यूरोप के जो वैज्ञानिक थे उनका नाम क्या था, बताइए उनका नाम, यही तो मेरा सवाल है। तो राइट आंसर is, right answer होगा कॉपरनिकस। इन्होंने, ये एस्ट्रोनॉमर थे, साइंटिस्ट थे, मैथमेटिशियन थे पोलैंड के, और इन्होंने 1514 में, ये डेट जरूर याद रखिएगा, इन्होंने heliocentric theory of solar system दिया था। हेलियो मतलब क्या होता है, सन से रिलेटेड हेलियो, ठीक है, तो ये इन्होंने बताया था। और वराह मिहिर ने भी यही बताया था, वराह मिहिर और मैंने भास्कराचार्य, उन्होंने भी अपने मैथमेटिकल कैलकुलेशन से ही बताया था। बट अगर इंडियन का नाम पूछा जाए तो वराह मिहिर और भास्कराचार्य दोनों का नाम आप याद रखोगे, ठीक है। पाणिनि, इन्होंने क्या लिखा था, इन्होंने अष्टाध्यायी लिखा था। और गैलीलियो क्या इन्वेंट किया था इन्होंने, टेलीस्कोप किया था, गैलीलियो गैलीली इनका नाम था, ठीक है। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आप लोग जरूर याद रखोगे। न्यूटन, न्यूटन का तो पता है, न्यूटन का ग्रेविटेशन थ्योरी है, इन्होंने ग्रेविटेशन थ्योरी दिया था, ठीक है। नेक्स्ट जो है, which of the following does not belong to the solar system. Solar system में क्या बिलोंग नहीं करता बताइए, प्लैनेट्स, एस्ट्रॉयड्स, कॉमेट्स या नेब्यूला। ये इंग्लिश में मैंने इसलिए मेंशन किया है क्योंकि ये इंग्लिश में ही ज़्यादा फेमस है। तो प्लैनेट सोलर सिस्टम में होते हैं, कॉमेट्स या नेब्यूला, बताइए। इसका राइट आंसर होगा, तो इसका राइट आंसर होगा nebula. Next question is the planet earth located between, पृथ्वी स्थित है किसके किसके बीच में, Venus and Mars, Venus and Jupiter, Mars and Jupiter और मरकरी एंड जुपिटर। अगर हिंदी में बात करें तो पृथ्वी स्थित है किसके बीच में, वेनस मतलब शुक्र और शुक्र और मंगल, शुक्र और बृहस्पति, मंगल और बृहस्पति, मंगल और मरकरी का बुध और बृहस्पति। तो बताइए, आपको पता होगा बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बुध होता है फिर शुक्र है, फिर ग्रह कौन सा है, बुध शुक्र, फिर पृथ्वी है तीसरे नंबर पे, फिर मंगल है, बृहस्पति शनि अरुण वरुण, ये यूरेनस है। अगर इंग्लिश में बात करें तो सबसे पहले क्या होता है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। ये आपको लाइन से याद होना चाहिए, ठीक है। ये कई बार पूछा जाता है। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो वो है बृहस्पति, सबसे छोटा कौन है तो वो है बुध। आपको ये सारी चीज़ें तो याद होंगी, इसलिए मैंने इसको इन क्वेश्चंस को नहीं इंक्लूड किया है, जो आपको भूल जाने की होगी प्रवृत्ति उसमें मैंने इंक्लूड किया, ठीक है। तो ये पृथ्वी जो है वेनस और मार्स के बीच में है, आप लोग अभी तक समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, which of the following is not a planet to the solar system, Mercury, Saturn, Venus या फ्लोरिडा। ये तो आप लोग जानते होंगे कौन सा जो ग्रह नहीं है सोलर सिस्टम का हमारे, तो ये फ्लोरिडा जो है हमारे ग्रह नहीं है, ये सिटी का नाम है। मरकरी, सैटर्न, गन है, सारे ग्रह जो मैंने बता दिए हैं अभी।
तो चलिए दोस्तों, इसे जल्दी से जल्दी आप लोग लाइक कर दो। मुझे लाइक करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं अच्छे अच्छे वीडियो लेके आऊँगा पॉलिटी के और हिस्ट्री के और साइंस के। तीन चीज़ों के अलग से प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं। आप लोग अलग अलग प्लेलिस्ट में जाएंगे, हिस्ट्री का प्लेलिस्ट में हिस्ट्री की वीडियो है और साइंस के प्लेलिस्ट में साइंस की वीडियो है, तो वहाँ से जाके आप लोग ज़रूर देखें। और साथ ही साथ अलग अलग प्लेलिस्ट बने हुए हैं, चाहे वो current affairs हो या बीएससी के हों या फिर जिस भी सब्जेक्ट की आप तैयारी कर रहे हो, सब अपने अपने प्लेलिस्ट में विजिट करके फ्री ऑफ कॉस्ट सारे वीडियो देखिए, नोट्स बनाइए, मल्टीपल टाइम्स रिवीजन कीजिए, बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। Halley is a dash. Halley क्या है? हैली एक कॉमेट है, पुच्छल तारा है, एस्टेरॉयड है, सैटेलाइट है या प्लैनेट है? तो बताइए क्या है हैली? एक कॉमेट है, पुच्छल तारा है और ये 76 इयर्स के बाद दिखाई देता है। तो ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, हैली नामक पुच्छल तारा कितने साल के बाद दिखेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन एक जो है वो सही होगा। प्रोक्सिमा सेंटोरी ये क्या है? तो प्रॉक्सिमा सेंटोरी क्या है? Option A star, satellite, moon या यूनिवर्स। तो ये है स्टार, नियरेस्ट स्टार, ठीक है। जैसे हमारा नियरेस्ट स्टार तो सन है, उसके बाद कौन सा है? तो ये प्रॉक्सिमा सेंटोरी है। नेक्स्ट देखते हैं, which gases are present in Saturn और जुपिटर। तो बताइए, option A hydrogen, helium, methane या इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर होगा हाइड्रोजन। नहीं, गलत है ये, यही तो मैं देखना चाहता था। इसके राइट आंसर हो गए हाइड्रोजन, हीलियम और मेथेन। देखिए क्या होता है, मेथेन मैक्सिमम जगह मौजूद है, ठीक है, थोड़े बहुत मात्रा में, सबसे ज़्यादा जो है मार्स पे मौजूद है, इसलिए उसे मार्स गैस भी कहते हैं मेथेन को, ठीक है। दूसरी चीज़ है हाइड्रोजन मैक्सिमम जगह पे अवेलेबल है। हाइड्रोजन से हीलियम कहाँ चेंज होता है? ये जो है सूर्य सन जो है उसके कोर में ये चेंज होता रहता है, इसी से हम लोगों को लाइट मिलता है। जो सन जो है एनर्जी ऑफ द यूनिवर्स है, हमारे यूनिवर्स का, ठीक है। बट हाइड्रोजन, हीलियम और मेथेन ये तीनों किसी भी सैटर्न और जुपिटर के जो रिंग्स हैं उसमें अवेलेबल है, ठीक है। और इसके लास्ट में मैं आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, तो आप लास्ट तक बने रहें। तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लग रहा है लाइक करके बता सकते हैं मुझे। Planets nearest to the sun, सूर्य के नज़दीक सबसे ग्रह कौन है बताइए। ये तो मैं अभी बता चुका हूँ यार, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल या फिर मरकरी, वेनस, मैंने शुरू किया था। तो ये कौन सा है? मरकरी है। सबसे छोटा कौन है? तो ये भी मरकरी है, ठीक है। चलिए अब आते हैं, तो solar energy is due to, सूर्य ऊर्जा निकलती है, ये किस साइंटिफिक प्रोसेस के तहत निकलती है बताइए। Nuclear fusion, nuclear fission, nuclear blast, none of the above. तो ये इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए, कौन सा होता है सोलर एनर्जी में? न्यूक्लियर फ्यूजन होता है या फिजन होता है?
तो ये होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। क्या होता है? दो हाइड्रोजन के नाभिक मिलते हैं और एक हीलियम के नाभिक प्लस ढेर सारे एनर्जी बनाते हैं। आपको पता है हाइड्रोजन के बाद हीलियम ही होता है, इसे न्यूक्लियर फ्यूजन प्रोसेस के तहत होता है। फ्यूजन क्या होता है? जब दो टूट जाएं, अलग-अलग हो जाएं। फ्यूजन वो होता है जब दो मिलके एक बनाएं, ठीक है, ये आपको पता ही होगा। सोलर इक्लिप्स मतलब सूर्य ग्रहण होता है, कब होता है? Quarter moon day, new moon day, any day या फुल मून डे। सूर्य ग्रहण कब होता है बताइए? तो ये होता है न्यू मून को। अब न्यू मून को क्या कहते हैं, पहले इसका पूरा प्रोसेस समझ लीजिए। सोलर इक्लिप्स कब होता है? जब मून जो है वो मून ये हो गया, अर्थ और सन के बीच में आ जाए। जैसे अर्थ ये हो गया और ये सन हो गया, मान लीजिए ये अर्थ है, हम लोग यहाँ से मून को देख रहे हैं, ठीक है, और इसी ये मून जो है ये सन के बीच में आ जाए। मान लीजिए ये सन यहाँ है और ये यहाँ के इसने कवर कर लिया, तो इतना सन का पार्ट नहीं दिखता है, ठीक है, साइंटिफिकली ये प्रूव्ड है। इतना सन का पार्ट नहीं दिखता, हमें लगता है सन पे ग्रहण शुरू हो गया, ठीक है। और ऐसे ऐसे करते करते चूंकि मून जो है वो पास में है तो जल्दी दिखता है, तो ये और पास आ गया, तो ये पूरा सन कवर हो जाए जब इसके छाया से और इसकी लाइट जो है नहीं पहुंच पाए धरती पे, तब इसे कहते हैं सोलर इक्लिप्स। और ये किस दिन होता है? ठीक है, न्यू मून को, मतलब अमावस्या को। अगर हिंदी में बात करूं तो न्यू मून को कहते हैं अमावस्या, ठीक है। अब पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण होता है, तो दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं क्या होता है, और इसी के उल्टा जो है वो है चंद्र ग्रहण। चंद्र ग्रहण अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो मैं बता दूंगा, अदरवाइज नेक्स्ट वीडियो में उसे डिटेल से समझाऊंगा। One astronomical unit is a average distance. Astronomical unit A U जिसे कहते हैं वो कितना होता है और कहाँ से डिस्टेंस, डिस्टेंस होता है, ठीक है, बताइए। तो earth and Mars, earth and moon, Pluto and sun, sun and another star. तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होता है ये किसके किसके बीच की दूरी होती है बताइए। तो ये इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा अर्थ एंड सन के बीच में। एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होता है सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी होती है। अब इसका मान आप देख सकते हैं, एक ए यू बराबर होता है one four nine point five nine seven into ten to the power six kilometre, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब जो है अगला क्वेश्चन भी इसी तरीके का है, इसलिए मैंने इसे बता दिया। The distance between the earth and the sun is in million kilometre आपको बताना है, यही इसमें ट्विस्टेड है। तो बताइए कितना होगा, एक सौ छियालीस, एक सौ उनचास, एक सौ अठारह या एक सौ सात। मैंने चा-, वो नीचे से ऊपर पढ़ा है, तो इसका राइट आंसर होगा कौन सा, ये होगा एक सौ उनचास, ठीक है, आपको ये याद रखना है। अगर अप्रॉक्स में दिया रहे तो एक सौ पचास गुने दस के पावर छः भी हो या फिर एक सौ उनचास गुने दस का पावर छः किलोमीटर हो तो हो सकता है, ठीक है। अगर मिलियन है तो एक सौ छियालीस या एक सौ उनचास दशमलव छः, दोनों में आप लोग मिलियन पता ही है, मिलियन का मतलब होता है दस लाख, तो गुना करोगे तो बात तो बराबर ही होगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। The earth is nearest to the sun is on, पृथ्वी के नज़दीक सूर्य कब होता है? ये मैं ऐसे ट्रिक से आपके दिमाग में सेट कर दूंगा कि आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा।
देखिए इसका जो भी ऑप्शन है दो चीज़ें समझिए। इसका राइट आंसर होगा 3 जनवरी, जिसको पता है उनके लिए बहुत बहुत थैंक यू, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। ये ना भारत के रिस्पेक्ट में उल्टा है। देखिए सन अगर हमारे पास होगा, नियरेस्ट होगा मतलब नज़दीक होगा, तो हमें ज़्यादा गर्मी लगेगी, लेकिन 3 जनवरी को उल्टा होता है, हमें ठंडी लगती है, ठीक है। तो आपको ये फेनोमेनन उल्टा रखना है और 3 और 4 जुलाई याद रखना है, ठीक है। 4 जुलाई को हमारे यहाँ जो है सूर्य सबसे दूर होता है पृथ्वी से और हमारे यहाँ गर्मी पड़ती है। जब दूर होगा तो ठंडी लगनी चाहिए, तो ये इंडिया के रिस्पेक्ट में उल्टा है। तो आप ये दोनों डेट याद रखोगे और आराम से आप याद कर लोगे। अब बात करते हैं दूरी वाले दिन को कहते हैं इंग्लिश में अपहीलियन, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो अपहीलियन होता है 4 जुलाई को। तो ये तो आपने समझ गया कि कैसे इंडिया से ये अलग उल्टा रिले-, रिलेशन है इसमें, ठीक है। लेकिन दूरी वाले दिन को अब याद कर लीजिए अपहीलियन, तो नज़दीक वाला जो खुद है वो हो जाएगा परिहीलियन। तो आपको बस एक याद रखना है, दूरी अपहीलियन। वैसे भी अप अप कहेंगे तो लगता है कि दूर जा रहा है कुछ, ठीक है, अप मतलब दूर जा रहा है, तो अपहीलियन मतलब 4 जुलाई। तो ये दिमाग में सेट करिए, साइंटिफिकली माइंड जो है जिसको पसंद आता है वर्ड वही को याद रख पाता है। तो अप मतलब दूर सेट कर लीजिए, याद हो जाएगा। How many times the sun is bigger than the earth, पृथ्वी सूर्य से कितना गुना बड़ा है, ये भी क्वेश्चन आ चुका है। तो बताइए इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर होगा 109 गुना। नासा के रिपोर्ट में ये जिक्र किया गया था और ये अब आपको याद होना चाहिए, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। प्लैनेट्स हैविंग नो सैटेलाइट, कौन से प्लैनेट्स को सैटेलाइट नहीं है, तो बताइए इसका राइट आंसर। तो पृथ्वी से पहले जो दो सैटेलाइट है मरकरी और वेनस, इनका कोई भी सैटेलाइट नहीं है और ये इसीलिए फेमस है, ठीक है। इनको नो सैटेलाइट के नाम से जाने जाते हैं, उनका अपना कोई सैटेलाइट नहीं है। अर्थ का जो है नेचुरल सैटेलाइट है कौन सा है, तो वो चंद्रमा है। मतलब अर्थ से ही सैटेलाइट शुरू होते हैं ग्रह में। Which planet has most number of satellite, ये अभी करंट में इसका आंकड़ा बदला है इसलिए आपको इसका बताना पड़ेगा और ये आएगा भी आपके एग्जाम में most probably. Mercury, Venus, Saturn और मार्स, इसमें कौन होगा? तो इसमें अभी तक का जो था वो कोई दूसरा ग्रह था और उस ग्रह का नाम मैं जानना चाहता हूं आपके कमेंट से, कौन सा ग्रह था जिसमें अभी तक सबसे ज़्यादा उसके उपग्रह थे। लेकिन अभी जो है ये सैटर्न हो गया, 82 इसके नए मिल गए हैं उपग्रह। तो सैटर्न अब जो है सबसे ज़्यादा उपग्रह या सैटेलाइट वाला ग्रह हो गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। मार्स के कौन से दो हैं, फोबोस और डिमोस, ठीक है। चलिए, who is said earth was spherical, earth को स्फेरिकल किसने कहा था, पृथ्वी को गोलाकार ये किसने कहा था, तो बताइए ये किसने कहा था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसके राइट आंसर जाने से पहले पृथ्वी को जो है ग्रीन प्लेनेट कहते हैं और इसका 70% ऑलमोस्ट हिस्सा जो है वो पानी से ढका हुआ है, 30% ही आपको याद रखना चाहिए। केमिकल कंपोजिशन वगैरह तो हम लोग अगली बार अगली वीडियो में देखेंगे, अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए।
ये गोलाकार कहा था अरिस्टोटल ने। इतना टाइम देने पे भी आप लोग नहीं बता रहे हैं, बहुत गड़बड़ बात है, ठीक है। अरिस्टोटल, टॉलेमी भी एक ज्योग्राफिकल ज्योग्राफी था और टॉलेमी की बुक जो थी वो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी और सेकेंड सेंचुरी में ये फेमस, ठीक है। अब आप देखते हैं कॉपरनिकस के बारे में बता, equatorial diameter of earth is. अब यहाँ देखना है इक्वेटोरियल डायमीटर, ठीक है। तो इक्वेटोरियल डायमीटर और पोलर डायमीटर देख लीजिए, दोनों को समझ लीजिए कॉन्सेप्ट। इक्वेटोरियल मतलब ऐसे, पोलर मतलब ऐसे, विषुवतीय मतलब ये हुआ और ध्रुवीय मतलब ये हुआ। ध्रुव इधर होता है, नॉर्थ पोल साउथ पोल, आपको पता है पृथ्वी ऐसी झुकी हुई है, ठीक है, ये तो मैंने ऐसे बता दिया। तो ये जो है ध्रुवीय पोल जो होती है ये कम होती है, तो 12,714 जो है ये पोलर होता है और इक्वेटोरियल ज़्यादा होता है, तो 12,756, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद रखना, आप एक याद कर लो, या तो इक्वेटोरियल याद कर लो 12,756, तो वो दूसरा जो है ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। और 14 से 56 कितना कम हो गया, 42 जो है किलोमीटर का डिफरेंस है इसमें। नेक्स्ट जो है अगला है Cassini spacecraft is related to which planet. Cassini विमान जो है स्पेसक्राफ्ट ये किस ग्रह का है? तो ऑप्शन है सैटर्न, मार्स और अर्थ। तो ये जो है कासिनी ये है सैटर्न का, शनि ग्रह का। और मार्स का है मार्स ऑर्बिटर मिशन और मॉम मिशन जिसे कहते हैं, ये इंडिया के द्वारा छोड़ा गया था और इंडिया का पहला सक्सेसफुल मार्स मिशन था, ये पहले ही दफ़ा में सक्सेसफुल हो गया था। और आपको पता ही है अभी जो चंद्रमा पे रिलेटेड जो इंसिडेंट हुए थे हमारे विक्रम लैंडर, और इससे रिलेटेड जो नेक्स्ट वीडियो अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। और ये वीडियो का सीरीज जिसमें 25 क्वेश्चन है उसमें और भी ज़्यादा क्वेश्चन होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए दोस्तों, क्योंकि एग्जाम आ रहा है। थैंक यू सो मच. मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक भी कर दें ताकि मुझे पता चले कि आप लोग इंटरेस्टेड हो।